जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों जो मेरा आज का video है ये है डिफेंस पेंशनर पे। दोस्तों हम Equal MSP की बात करते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी Equal MSP हो जाए। JCOs और ORs चाहते हैं कि हमें ऑफिसर्स और एमएनएस के बराबर हमारी MSP हो, मतलब सबकी Equal MSP करें, या तो ऑफिसर्स और एमएनएस की भी 5200 MSP करें, या फिर जितनी एमएनएस और ऑफिसर्स की MSP है उतनी JCOs और ORs को भी चाहिए। दोस्तों ये तो बहुत आगे की बात हुई कि सरकार Equal MSP आगे करेगी या नहीं करेगी, लेकिन दोस्तों जो सेवन सीपीसी में 2000 से बढ़ाकर 5200 MSP करी ORs की, JCOs की, तो क्या एक्चुअल में उन्हें फायदा मिल रहा है 5200 का? दोस्तों एक सात 2014 से पहले जितने भी पेंशनर रिटायर हुए डिफेंस के, उनको जो 5200 की MSP करी सेवन सीपीसी में, उसका तो बेनिफिट नहीं मिल रहा है। दोस्तों पुरानी जो OROP टेबल है 2014 की, उसमें एक हजार रुपए MSP ऐड है। दोस्तों क्या वो MSP आपके लिए सफिशिएंट है? अभी सेवन सीपीसी में जो pension आ रहे हैं पेंशनर, उनको MSP दी जा रही है 5200 और OROP में आपको दी जा रही है MSP सिर्फ 1000। क्यों? दोस्तों जैसा आपको पता है कि 2006 की जो चंद्रशेखर कमेटी की टेबल थी उसमें सारी चीजें शामिल थी। उसमें आपकी basic pay, classification allowance, grade pay, MSP, अगर एक्स ग्रुप के हैं तो उसमें एक्स पे, सारी चीजें शामिल थी और फिर उसका आधा करके आपकी pension सेट करी गई। दोस्तों वो एक्चुअल में सही टेबल है, सही pension टेबल है OROP की, जो चंद्रशेखर कमेटी की है। उसके बाद 2014 में जो टेबल आई उसमें कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं है। उसमें आपको कहीं से भी पता नहीं लग रहा कि हमारी इसमें कितनी बेसिक पे ऐड है, कितना ग्रेड पे ऐड है, कितना क्लासिफिकेशन अलाउंस ऐड है, कितनी MSP ऐड है। दोस्तों इसका क्वेश्चन मैंने पीसीडीए से भी पूछा था, वो भी कंफ्यूज हो गए थे, वो भी आंसर दे ही नहीं पा रहे थे, उन्हें पता ही नहीं था कि इसमें कितनी MSP ऐड है। दोस्तों सही में सेवन सीपीसी का जो बेनिफिट आपको मिलना चाहिए, pension पर ले लीजिए आप, MSP पे लीजिए, कुछ भी आपको नहीं मिल रहा है। 2014 की जो OROP टेबल है किसी तरीके का उसमें कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। दोस्तों 2014 की जो OROP टेबल है उसमें जो MSP ऐड है एक हजार रुपये, उसका कोई मुझे ऑर्डर निकाल के दिखा दे, उसका मुझे कोई ऑर्डर पीसीडीए ने निकाला हो, सरकार ने कोई ऑर्डर निकाला हो कि इसमें MSP आपकी एक हजार रुपये ऐड है।
कितनी MSP इसमें ऐड है, इसका कोई ऑर्डर है? बल्कि जो पुरानी टेबल थी चंद्रशेखर कमेटी की, उसमें पूरा साफ तरीके से सब कुछ समझा रखा था कि इतनी इस पे MSP ऐड है, 2000 MSP इसमें ऐड है, ग्रेड पे आपका इसमें इतना ऐड है, इतनी आपकी बेसिक पे है, प्लस आपका अगर आप एक्स ग्रुप के हैं तो उसकी पे ये इतनी है, सब कुछ सही से समझा रखा था। लेकिन 2014 की जो टेबल है उसमें कुछ भी साफ नहीं है। हम कैसे मान ले कि आपने हमें pension बढ़ी भी दी है? जो पुरानी टेबल थी चंद्रशेखर कमेटी की, उसमें जो भी अमाउंट था उसका 200-300 रुपए या 500, 1000 रुपए, 1500 रुपए बढ़ाकर आपने 2014 की टेबल में मेंशन कर दिया और उसका 2.57 करके हमें आप pension दे रहे हैं। दोस्तों ये सही नहीं है। जब भी आप आगे Equal MSP की बात करें तो उसमें साफ सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए कि कितनी आपने हमें MSP दी है। आपने हमें 5200 MSP दी है, हमें आपने 2000 दी है, 1000 दी है, कितनी MSP दी है। अगर आप आगे इक्वल करेंगे MSP तो कितनी आप MSP उसमें इंक्लूड करेंगे, उसकी आधी करेंगे, क्या चीज करेंगे, हमें पूरा क्लैरिफिकेशन चाहिए, क्योंकि हम अपनी pension जानना चाहते हैं क्या क्या चीजें आपने उसमें ऐड करी हैं। खाली आप टेबल बनाकर उसमें 500 हजार रुपए ऐड करके उस अमाउंट को बढ़ाकर, वो हमें नहीं चाहिए। हमें ऑर्डर के साथ, पूरी ब्रीफिंग के साथ हमें चाहिए कि आपने हमारी pension में क्या क्या चीजें ऐड करी और कितनी ऐड करी हैं। तो दोस्तों ये थी Equal MSP पे बात कि जब Equal MSP आएगी आगे तो पूरी क्लैरिफिकेशन के साथ हमें चाहिए कि आपने क्या चीज pension में शामिल करी है। और दोस्तों Equal MSP की बात तो बहुत दूर है। एक्चुअल में जो सेवन सीपीसी में जो उन्होंने 5200 की MSP करी वो हमें अभी तक नहीं मिली है। हम वही पुरानी OROP के अनुसार 1000 MSP ले रहे हैं। दोस्तों ये गलत बात है। सेवन सीपीसी का ना बेनिफिट हमें MSP पे मिला, ना हमारी pension बढ़ के आई, ना OROP रिवाइज हुई, कुछ नहीं हुआ। दोस्तों ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है हमारे लिए कि हमें कुछ भी नहीं मिला, 5 साल से ज्यादा हो गए। तो दोस्तों एक छोटी सी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी कि हम Equal MSP की तो बात करते हैं, लेकिन Equal MSP कैसे सेट होगी आगे इसका कुछ नहीं पता किसी को। और जो अभी जो MSP चल रही है वो भी बेनिफिट हमें नहीं मिल रहा है, तो आगे जो Equal MSP होगी तो उसका बेनिफिट हमें कब मिलेगा ये किसी को नहीं पता। तो दोस्तों इस पे हमें काम करना है, हमें पता लगाना है कि क्या चीज़ आगे पॉसिबल हो सकती है, क्या चीज़ जो हमें मिल रही है वो पूरी है भी या नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए हमें एकजुट होकर काम करना पड़ेगा।
तो दोस्तों यही video मैं एंड करता हूं। अगर आपको video अच्छा लगता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, इससे रिलेटेड कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्या आप भी इस video से सहमत हैं जो मैंने बातें बताई? अगर है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, अपनी राय भी बता सकते हैं, और भी क्या चीज़ें आगे हो सकती हैं, क्या हो सकता है उसका परिणाम, तो आप ये सब चीज़ें मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तब तक के लिए thank you very much.